अस्सलाम वालेकुम। स्टार्ट करते हैं newoxfordmodernenglishbook 3 unit 9 thestoryofsilk, रेशम की कहानी। वर्ड्स टू नो, आर्टिफैक्ट्स, कदीम दौर की दिलचस्प चीज़ें, नवादरात, बेरिंग चाल ढाल, कोकून रेशम के कीड़े का खौल, कन्फाइंड महदूद, कस्टम रस्म रवाज, एलेबोरेट मेहनत से बना हुआ, एम्परर शहंशाह, मैन्युफैक्चर्ड बनाया, वीवर जुलाहा। Did you know that silk was discovered in China? क्या आपको मालूम है कि रेशम चीन में दरियाफ्त हुआ था? A long time ago in a tiny village in China, बहुत अरसा पहले चीन के एक छोटे से गांव में there lived a poor girl belonging to a weaver's family. एक जुलाहे के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाली एक गरीब लड़की रहती थी। One day the emperor was passing through the village. एक रोज़ शहंशाह गांव से गुजर रहा था and saw her working in the fields, और उसने उसे खेतों में काम करते हुए देखा। He noticed her pretty face. उसने उसके खूबसूरत चेहरे, her proud bearing, फ़ाखराना चाल, and her rough work worn hands, और उसके खुरदरे मेहनत करने वाले हाथों को देखा, which meant she worked very hard through the year, जिनका मतलब था कि वो सारा साल बहुत मेहनत करती है। He immediately fell in love with her. वो फौरन उसकी मोहब्बत में मुब्तला हो गया। And though he was much older, और अगरचे वो उम्र में कहीं ज़्यादा था, decided to marry her, फिर भी उसने उससे शादी का फैसला कर लिया। The girl married the ruler of the land. लड़की ने मुल्क के हुक्मरान से शादी कर ली and went to live in his palace as his beloved queen, और उसकी महबूब मलका की हैसियत से उसके महल में रहने के लिए चली गई। But she was unhappy, लेकिन वो नाखुश थी। She had grown up in the wide open spaces of the countryside. वो देहात की खुली फिजाओं में पली बढ़ी थी। And now She was confined to a palace. और अब वो एक महल तक महदूद थी। मैग्निफिसेंट दो इट वॉज, अगरचे वो बहुत आलीशान था। She was used to working from dawn to night with a moment's rest. वो सुबह से रात तक एक लम्हा आराम किए बगैर काम करने की आदी थी। But now she had many servants to take care of her needs. लेकिन अब उसके पास अपनी ज़रूरियात का ख्याल रखने के लिए कई नौकर चाकर यानी खादम थे। And did not know how to fill her time. और उसकी समझ में नहीं आता था कि अपना वक्त कैसे गुजारे। In the village she had been surrounded by family and friends. गांव में वो घर वालों और दोस्तों के दरमियान घिरी रहती थी। Who exchanged news and gossip as they worked. जो काम करते हुए खबरों और गपशप का तबादला करते। But in the palace it was quiet. लेकिन महल में खामोशी थी। And no one spoke out of turn. और कोई भी बेमौका बात नहीं करता था। The emperor noticed his new wife was sad and शहंशाह ने महसूस कर लिया कि उसकी नई बीवी उदास है। Tried his best to make her happy. और उसने उसे खुश करने की पूरी कोशिश की। He bought her grand clothes. उसने उसके लिए शानदार कपड़े, ज्वेल्स एंड आर्टिफैक्ट्स, जेवरात और दिलचस्प चीज़ें खरीदी। थ्रू एलेबोरेट पार्टीज, बड़ी बड़ी दावतें की। Hired the best musicians of the land to amuse her. और उसका दिल बहलाने के लिए मुल्क के बेहतरीन मौसीकारों की खिदमात हासिल की। Yet she was sad. फिर भी वो उदास थी। One afternoon the empress sat under a mulberry bush in her garden. एक दोपहर मलका, एम्परर शहंशाह होता है और एम्प्रेस मलका महारानी, बाग में शहतूत की झाड़ी के नीचे बैठी lost in her thoughts about her village अपने गाँव के ख्यालों में गुम थी या खोई हुई थी। She slowly sipped her she slowly sipped hot water from a cup. वो आहिस्ता आहिस्ता एक प्याली से गर्म पानी की चुस्कियाँ ले रही थी। सिप्ड मीन चुस्कियाँ। Staring up at the blue sky नीले आसमान को देखते हुए the girl remembered the birds लड़की को उन परिंदों का ख्याल आया that flew over her village जो उसके गाँव पर उड़ते थे। Then sighing softly to herself फिर हल्की सी सिसकी भरते हुए या आह भरते हुए she picked up her cup to take another sip. उसने एक और चुस्की लेने के लिए प्याली उठाई। But what was this? लेकिन ये क्या था? A cocoon from the mulberry bush had dropped into the hot water. शहतूत की झाड़ी से एक रेशम के कीड़े का खोल होता है, उसे कोकून कहते हैं। एक कोकून गर्म पानी में आ गिरा था। Her first thought was to throw away the water and the cocoon. उसका पहला ख्याल ये था कि गर्म पानी और कोकून को फेंक दे। But then she took a closer look, लेकिन फिर उसने ज़्यादा गौर से देखा and she saw some threads peeping out from the cocoon. और उसे कोकून से चंद धागे झांकते हुए नजर आए। Where had they come from? ये कहाँ से आए थे? She pulled the threads. उसने धागों को खींचा। They were thin, strong and shiny. वो पतले, मजबूत और चमकीले थे। She kept pulling and a long line of thread came out. वो खींचती गई और एक लंबा सा धागा बाहर निकल आया। Now the, uh, the empress had a great idea. अब मलका को एक ज़बरदस्त ख्याल आया। She would take the thread from many cocoons and weave soft strong cloth from it. वो बहुत से कोकून धागे लेगी और उससे नरम मजबूत कपड़ा बुनेगी। She called her servants. उसने अपने खादमों को बुलाया and everyone got to work और हर कोई काम पर लग गया। They took cocoons out of the mulberry tree. उन्होंने शहतूत के दरख्त से कोकून निकाले। Dropped them in hot water. उन्हें गर्म पानी में डाला and removed the thread और धागा अलहदा किया। They gathered a fair amount of yarn. उन्होंने बहुत सा धागा या सूत इकट्ठा कर लिया। Then the queen ordered a special weaving machine. फिर मलका ने बुनाई करने वाली एक ख़ास मशीन का हुक्म दिया and wove the first piece of cloth using this new thread. और उसने धागे को इस्तेमाल करते हुए कपड़े का पहला टुकड़ा बुना। She was how silk, the best and brightest form of cloth was weaved. इस तरह कपड़े की बेहतरीन और सबसे चमकीली शक्ल रेशम बुनी गई। The manufacture of silk spread throughout China. रेशम की तैयारी का काम पूरे चीन में फैल गया। It was the cloth that only royalty could wear. ये वो कपड़ा था जो सिर्फ शाही ख़ानदान के लोग पहन सकते थे and was much in demand in lands as far away as Rome. और रोम जैसे दूर दराज मुल्कों में इसकी बहुत मांग थी। The route along which silk was traded between China and Europe through Asia was called the Silk Route. Asia से गुजरने वाले जिस रास्ते के ज़रिए चीन और यूरोप की तिजारत होती थी उसे शाहराह रेशम कहा जाता था। Now that the Chinese had learned how to make silk cloth. अब जबकि चीनियों ने रेशम का कपड़ा बुनना सीख लिया था, they did not want to share this knowledge with anyone in the world. वो इस इल्म को दुनिया में किसी और के साथ बांटना नहीं चाहते थे। For many years.
For many years, all members of the Chinese royal family were sworn. कई सालों तक चीन के शाही ख़ानदान के तमाम अफराद से अहद लिया जाता था never to reveal the secret to anyone, कि वो ये राज किसी को नहीं बताएंगे। When princesses got married, जब शहजादियों की शादियां होती, and went away to far off lands, और वो दूर दूर दराज के मुल्कों में चली जाती, they were not allowed to tell anyone in their new home how silk was made. तो उन्हें अपने नए घर में किसी को ये बताने की इजाज़त ना होती कि रेशम कैसे बनाया जाता है। Many many years later, कई सालों बाद, when a clever princess was leaving her house on getting married, एक ज़हीन या होशियार शहजादी शादी के बाद अपना घर छोड़कर जा रही थी, as was the custom, जैसा कि वहाँ रवाज था या दस्तूर था, her bags were searched carefully to check, उसके बैग्स या थैलों की बड़ी बारीकी से तलाशी ली गई, that she did not carry anything, ये देखने के लिए कि वो कोई ऐसी चीज़ तो नहीं ले जा रही that would help her make silk, जो उसे रेशम तैयार करने में मदद दे। The princess had been weaving silk from a young age. शहजादी बहुत छोटी उम्र से, this princess had been weaving silk from a young age, ये शहजादी बहुत छोटी उम्र से रेशम की बुनाई कर रही थी, and wanted to continue to do so wherever she went, और चाहती थी कि वो जहाँ जाए ये काम जारी रखे। She had hidden the cocoons in her long elaborate hairdo. उसने कोकून जो थे वो अपनी लंबी जो चुटिया थी या बालों की आराइश थी उसमें छुपा रखे थे। No one thought of looking there. किसी को वहां देखने का ख्याल नहीं आया। When she went to her husband's house, जब वो अपने शौहर के घर पहुंची, she took out these cocoons from her hair, उसने कोकून अपने बालों से निकाले and started gathering silk thread, और रेशम के धागे इकट्ठे करने लगी।
In this way, और इस तरीके से, इस तरह the legend goes knowledge of how to make silk left China. दास्तान के मुताबिक या किस्से के मुताबिक इस तरह रेशम की तैयारी का इल्म चीन से बाहर निकला। तो ये थी एक बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी एक्सरसाइज, क्वेश्चन आंसर्स वगैरह सॉल्व करेंगे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।